विपणन के कार्य डिस्कस करते हैं। तो विपणन के कार्यों का मतलब क्या होता है कि एक्चुअली MARKETING में क्या किया जाता है, विपणनकर्ता करता क्या है। सबसे पहला पॉइंट, पहले हेडिंग डाल लीजिए विपणन के कार्य, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, थोड़ा लेंदी टॉपिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे चैप्टर को समझने के लिए। तो पहला विपणन का कार्य है बाजार संबंधी सूचनाएँ एकत्रित करना और उनका विश्लेषण करना। मार्केट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को पहले इकट्ठा करना और उसको एनालाइज करना, उसका विश्लेषण करना। क्या हो सकती हैं बाजार संबंधी सूचनाएँ कि हमें क्या बेचना है, हमें किसे बेचना है, यानी कि हमारा ग्राहक कौन है, वो हमसे क्या खरीदना चाहता है, और मार्केट में, बाजार में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे सामने, क्या-क्या अवसर हैं जिनका लाभ उठाया जा सकता है। कोरोना है तो कोरो-, कोरोना के समय में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हमें नज़र आ रही हैं, क्या-क्या अवसर हमें दिखाई दिए हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं जिसकी ग्राहकों को आवश्यकता है, और इस समय में क्या-क्या कठिनाइयाँ आ रही हैं। लोग बाहर जाकर नहीं ले रहे हैं तो हमें उनके घर तक सामान पहुँचाना है, तो उन कठिनाइयों में भी हम अवसर ढूंढ के उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन नोट कर सकते हैं। इस कार्य में विपणनकर्ता बाजार संबंधी सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं इकट्ठी करता है। वो क्या-क्या हो सकती है महत्वपूर्ण सूचनाएं, जैसे कि कौन है हमारा ग्राहक, उन्हें क्या चाहिए, बाजार में क्या-क्या अवसर हैं और क्या-क्या कठिनाइयां हैं। बेटे मैंने एक्सप्लेनेशन इसलिए लिखा है क्योंकि बहुत बार फिर आप पूछते हो कि इसमें एक्सप्लेनेशन में हमें क्या लिखना है, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा है। बाकी आप एनसीईआरटी से रीड ज़रूर करो एक बार, तो आप उसको रिलेट करोगे, आपको समझ में आएगा। तो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर ली, अब इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके उसके अकॉर्डिंगली हम एक्ट करते हैं, काम करते हैं। काम करने के लिए सबसे पहले सोचना शुरू करते हैं। तो विपणन का दूसरा कार्य है विपणन नियोजन, प्लानिंग। Now what is planning? Planning means deciding in advance. नियोजन का मतलब पहले से यह निर्धारित करना क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, कार्य किसके द्वारा किया जाना है, यानी कि प्लान करेंगे। MARKETING में भी जो विपणन करता है वो प्लान करेगा। क्या प्लान करेगा? एकत्रित की गई सूचनाओं के आधार पर, जो इन्फॉर्मेशन हमने ऊपर इकट्ठी की है उन सूचनाओं के आधार पर जो विपणन करता है वो यह निर्धारित करता है कि ग्राहकों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो क्या बनाएगा, कैसा बनाएगा, कितना बनाएगा और कब तक बना देगा। Okay, so he starts planning about all that. Now अब प्लान कर लिया, अब क्या करो, सोचते ही रहो या उसको वास्तविक रूप प्रदान करो। सो, तीसरा कार्य है विपणन का, तीसरा कार्य है प्रोडक्ट का डिजाइन सोचता है कि मेरा प्रोडक्ट होगा ऐसा नजर आएगा, कोई सेवा है, सर्विस है तो हम उसको ऐसे प्रोवाइड करेंगे, और उसका डिज़ाइन सोचने के बाद में उस डिज़ाइन को डेवलप करता है। ऐसा कहा जाता है कि रतन टाटा ने नैनो कार के बारे में कैसे सोचा कि एक बार वे मुंबई की कहीं बारिश में कहीं अटके हुए थे, तो वहाँ पर उन्होंने ट्रैफिक में देखा कि एक मोटरसाइकिल पर हस्बैंड, वाइफ और उनके दो बच्चे जो हैं एक टू व्हीलर पर जा रहे थे। तो उन्होंने देखा वो कैसे बारिश में भीग रहे हैं, तो उनको लगा कि एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए हमें एक ऐसी कार बनानी चाहिए, एक ऐसी लो बजट कार बनानी चाहिए जो कि एक टू व्हीलर खरीदने वाला व्यक्ति भी खरीद सके। इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक लाख रुपए के अंदर अंदर आने वाली नैनो कार का निर्माण करेंगे। तो ऐसे वो किसी प्रोडक्ट के बारे में सोचते हैं। तो एक बार जब विपणनकर्ता यह निर्धारित कर लेता है कि उसे क्या चाहिए, तो फिर वह अपने ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए अपने प्रोडक्ट का डिज़ाइन तैयार करता है कि मेरा प्रोडक्ट देखने में कैसा होगा। तो प्लान कर लिया, ये करना है, अब ऐसा इसका डिज़ाइन होगा, हमने उसका डिज़ाइन भी तैयार कर लिया। नाउ फोर्थ पॉइंट, प्रमापीकरण, स्टैंडर्डाइजेशन। स्टैंडर्डाइज करना, किसी भी चीज़ को मानक प्रदान करना। उत्पाद डिज़ाइन के बाद उत्पाद को एक निश्चित प्रमाप के आधार पर, एक निश्चित स्टैंडर्ड के आधार पर बनाने की तैयारी की जाती है। क्यों किया जाता है चीज़ों का प्रमापीकरण? क्योंकि जब हम चीज़ों को एक निश्चित स्टैंडर्ड के अनुसार बनाते हैं तो वो उनकी क्वालिटी एश्योर करता है, उनकी गुणवत्ता सुनिश्चित करता है। आपने इको में पढ़ा होगा, आजकल की जो मार्केट है वो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में क्या होता है, सब एक तरह का एक जैसा सा सामान दे रहे हैं, लेकिन एक तो जो हमें अपनी ओर ज़्यादा आकर्षित कर लेगा, या कहीं पर भी थोड़ा बहुत अगर हमें क्वालिटी में उन्नीस बीस मिलता है तो जहाँ पर क्वालिटी बेटर होती है उस तरफ आकर्षित होते हैं। तो अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए हमें प्रमापीकरण का सहारा लेना चाहिए। तो अभी तक हमने चार पॉइंट्स डिस्कस करे हैं। सबसे पहला, बाजार संबंधी सूचनाएं इकट्ठी करना, फिर उन सूचनाओं के आधार पर प्लानिंग करना, फिर उस प्लानिंग के आधार पर प्रोडक्ट डिज़ाइन करना और उस प्रोडक्ट को स्टैंडर्डाइज्ड करना, प्रमापित करना। आगे अभी मैंने आपको बताया ही कि एक अच्छा प्रमाप जो प्रमाप जो होता है वो उत्पाद की गुणवत्ता सुनिश्चित करता है, उसकी क्वालिटी एश्योर करता है। पांचवा कार्य, विपणन का पांचवा कार्य है उसकी packaging और उसकी labelling तैयार करना। packaging, packaging का मतलब क्या होता है? प्रोडक्ट को एक बाहरी आवरण प्रदान करना, उसको एक बाहरी कवरिंग देना जो उसको सुरक्षा प्रदान करे। और labelling का मतलब उत्पाद के ऊपर कोई पर्ची लगाना, कोई चिट लगाना जिसमें कि उत्पाद से संबंधित सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं उपलब्ध हो। बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रोडक्ट की packaging क्यों ज़रूरी है? उसको सुरक्षा प्रदान करने के लिए। और कई बार आपने देखा packaging इतनी सुंदर होती है और कभी-कभी अंदर उसमें सामान ही नहीं निकलता। दिवाली पे बड़े सुंदर सुंदर गिफ्ट्स आते हैं, बड़े सुंदर सुंदर गिफ्ट देखने को मिलते हैं। एक बार मेरे को भी, मैंने भी एक सौ रुपये की एक टोकरी खरीदी जिसमें ऊपर से ऐसा लग रहा था पता नहीं कितना सामान भरा हुआ है, और जब मैंने उस टोकरी को खोला तो आपको पता होगा उस टोकरी में नीचे वाली लेयर में सारी घास फूस भरी हुई थी और ऊपर दो तीन सामान रख के उसको पैक किया हुआ था। तो packaging जो होती है वो प्रोडक्ट को आकर्षक बनाती है और ग्राहक उसकी ओर आकर्षित होता है, तो सुरक्षा भी प्रदान करती है और आकर्षक भी बनाती है। इसके बारे में और डिटेल में हम पढ़ेंगे, अभी केवल यहाँ पर इसकी हेडिंग हम समझ लें कि packaging और labelling में हम करते क्या हैं। तो इस चरण में यह निर्धारित किया जाता है कि उत्पाद की packaging तथा labelling कैसी होगी। ये दोनों ही उत्पाद की सुरक्षा, उपयोगिता और आकर्षण को बढ़ाते हैं। packaging और labelling से सुरक्षा, उपयोगिता और आकर्षण बढ़ता है। सिक्स पॉइंट ब्रांडिंग। ओ, ब्रांड के कपड़े, ब्रांड के जूते, तो एक अच्छे ब्रांड से क्या होता है, हमें कैसे पता चलता है ये लीवाइस का है, ये रीबॉक का है, ये इसका है। और तो और चैनल्स के बारे में कैसे पता चलता है, उनका लोगो देखकर, उनका चिन्ह देखकर। तो ब्रांडिंग में क्या किया जाता है, अपने प्रोडक्ट को अपने प्रतियोगी के प्रोडक्ट से भिन्न दिखाने के लिए, अपने बच्चे को अपने पड़ोसी के बच्चे से भिन्न दिखाना, अलग दिखाना, अलग नाम रखेंगे। तो ऐसा नाम ही नहीं रखेंगे जो मोहल्ले में किसी के बच्चे का नाम हो, अलग दिखना चाहिए, अलग होना चाहिए नाम। तो ऐसे ही अपने प्रोडक्ट का नाम, इस चरण में अपने उत्पाद को अपने प्रतियोगी के उत्पाद से भिन्न दिखाने के लिए एक अच्छे से ब्रांड का निर्माण किया जाता है। ब्रांड होता क्या है? कोई भी नाम, शब्द, चिन्ह, प्रतीक या इन सभी का मिश्रण जो हमारे उत्पाद को हमारे प्रतियोगी के उत्पाद से भिन्न दिखा सके, अलग दिखा सके। बहुत ज़रूरी है ब्रांडिंग भी। नेक्स्ट पॉइंट, पहले वीडियो को पॉज करके यहाँ तक सारा नोट कर लीजिए बेटा। अब प्लानिंग भी कर ली, प्रोडक्ट का डिज़ाइन भी तैयार कर लिया, उसके ऊपर ठप्पा भी लगवा लिया अच्छे स्टैंडर्ड का, उसकी पैकिंग भी बढ़िया करा दी, लेबल भी लगा दिया उसके ऊपर और उसकी बढ़िया सी ब्रांडिंग भी करा दी, सामान बेच दिया कस्टमर को। अब कस्टमर को अगर शिकायत आ गई कोई तो सीधा कोर्ट में भेज दोगे उसको? नहीं, क्या करेंगे, कस्टमर सर्विस सेंटर्स खोलेंगे, कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज सेंटर खोलेंगे। क्या होती हैं ग्राहक समर्थन सेवाएं? यह विपणन का बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। आज के टाइम में जबकि हम ये कहते हैं that the customer is the king, जो उपभोक्ता है वो राजा है, बाजार का राजा है, तो बाजार के राजा की सेवा में तो हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। तो यह विपणन का बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, क्योंकि इसके माध्यम से हम क्या करते हैं, हमें पता होना चाहिए ग्राहक समर्थन सेवाओं में क्या मतलब है। इसके माध्यम से हम ग्राहकों की शिकायतें दूर करते हैं, हम उनकी कंप्लेंट्स दूर करते हैं, और उन्हें कोई टेक्निकल इशू है, कोई प्रॉब्लम है, हमने कोई मशीन खरीदी है, वो मशीन सही तरीके से नहीं चल रही है, कोई कस्टमर की अपनी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है उस मशीन से रिलेटेड, तो हम उस उन समस्याओं को ग्राहक समर्थन सेवा केंद्रों के माध्यम से रिजॉल्व कर सकते हैं, उनका सोल्यूशन निकाल सकते हैं।
ओके, आठवां पॉइंट, मूल्य निर्धारित करना, प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करना। आपके प्रोडक्ट का प्राइस कैसा होना चाहिए, इको में भी आपने पढ़ा है what are the factors affecting the price of a product. फिर भी अगर हम नॉर्मली हम बात करें तो किसी भी उत्पाद के मूल्य को निर्धारित करते समय बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, लेकिन अगर पेप्सी का प्राइस डिसाइड किया जाता है तो वो देखता है कि कोका कोला ने क्या प्राइस रखा है। There are various other factors, ये एक फैक्टर है जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो हम देखते हैं कि हमारे प्रतियोगी का मूल्य क्या है, फिर हम चाहते हैं कि हम अपने प्रोडक्ट को वैसा ही प्राइस रखें या कुछ चेंज प्राइस रखें, वो हमारी MARKETING स्ट्रैटेजी पर, हमारी विपणन रणनीति पर निर्भर करता है। सो, इस कार्य के अंतर्गत उत्पाद का मूल्य निर्धारित किया जाता है। We decide the price of a product. ये बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। क्यों है महत्वपूर्ण? क्योंकि मूल्य किसी भी प्रोडक्ट की सफलता या उसकी विफलता को प्रभावित कर सकता है। आपने देखा है why Jio is so popular, Jio इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों हुआ बताइए? एक तो उसकी रेंज बहुत अच्छी है और दूसरा प्राइस में वो सब चीज़ों को, बाकी सारे जो सिग्नल्स कनेक्शंस हैं उनको कम्पीट करता है, इनफैक्ट बीट करता है उनको। तो आठ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं। पहला पॉइंट, बाजार संबंधी जानकारी एकत्रित करना, फिर उस जानकारी के आधार पर प्लान करना, फिर उस प्लानिंग के आधार पर प्रोडक्ट का डिज़ाइन तैयार करना, फिर प्रोडक्ट का बस डिज़ाइन तैयार करके रख लोगे, क्या करोगे उसको पैक करोगे, लेबल लगाओगे, उसका प्रमापीकरण करोगे, एक अच्छा सा ब्रांड का नाम दोगे, प्राइस रखोगे, बाज़ार में बेच दोगे, बाज़ार में बेच दोगे और अगर कस्टमर खुश नहीं हुआ तो उसको ग्राहक समर्थन सेवाएं प्रदान करोगे। यहाँ तक नोट कर लिया, आगे चलते हैं। संवर्धन, भाई हमने बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया, बहुत अच्छा डिज़ाइन तैयार करा और बहुत बढ़िया उसका प्राइस रखा, पर अगर जंगल में ही मोर नाचता रहेगा तो कौन देखेगा? तो जंगल में मोर नाचा किसने देखा? क्या मतलब है इस बात का? लोगों को बताना पड़ेगा। Will have to tell the people that this kind of product is available in the market. ऐसा एक उत्पाद है, ऐसा एक प्रोडक्ट है जो बाजार में उपलब्ध है। तो वो हम किस तरीके से करते हैं? संवर्धन के माध्यम से। संवर्धन मतलब प्रमोशन, लोगों को अपनी ओर आकर्षित करना। कैसे आकर्षित करेंगे? इस कार्य के माध्यम से विपणनकर्ता उपभोक्ताओं को अपनी वस्तुओं या सेवाओं के बारे में जानकारी देता है, बताता है और उन्हें खरीदने के लिए अभिप्रेरित करता है, मोटिवेट करता है। तो संवर्धन में दो काम किए जाते हैं। कौन-कौन से दो काम? उत्पाद संबंधी जानकारी प्रदान की जाती है और ग्राहकों को या भावी ग्राहकों को अभिप्रेरित किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है। दसवां पॉइंट, वितरण। आपने लोगों को बता दिया कि ये सामान है, आओ खरीदो। अब इतना कह के बात नहीं बनेगी, कस्टमर इज द किंग, आपको सामान को उसके घर तक भी पहुंचाना पड़ेगा। तो उस घर तक पहुंचाने की जो प्रक्रिया है और जो लोग इसमें सम्मिलित हैं उसका नाम रखा हमने वितरण। तो इस चरण को भौतिक वितरण के नाम से भी जाना जाता है। क्या डिसाइड करते हैं हम इसमें कि कौन, यानी कि कौन-कौन लोग होंगे और कैसे वो प्रोडक्ट को उत्पादक से उपभोक्ता तक पहुंचाएंगे। यहाँ पर उत्पादक है, प्रोड्यूसर, तो यहाँ पर भौतिक वितरण में क्या निर्धारित होता है, कौन और कैसे उत्पाद को उत्पादक से उपभोक्ता तक पहुंचाएगा। ये इसका दसवां कार्य है, बहुत इंपॉर्टेंट कार्य है। देन इलेवेंथ पॉइंट, परिवहन वितरण के लिए सामान को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए, स्थान संबंधी बाधा को दूर करने के लिए, क्योंकि प्रोडक्शन कहीं और हो रहा है और उसका कंजम्पशन कहीं और होगा, तो स्थान संबंधी बाधा को दूर करने के लिए हम परिवहन का इस्तेमाल करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करते हैं। सो वितरण प्रक्रिया को पूरा करने के लिए परिवहन का सहारा लिया जाता है, यह स्थान संबंधी बाधा को दूर करता है। ग्यारह पॉइंट्स अभी तक हमने डिस्कस किए हैं। सबसे पहला, बाजार संबंधी सूचना हम इकट्ठी करते हैं, फिर उस सूचना के आधार पर अपने प्रोडक्ट का प्लानिंग करते हैं, फिर उस प्लानिंग के आधार पर प्रोडक्ट का डिज़ाइन तैयार किया, फिर उसकी packaging करी, labelling करी, ब्रांडिंग करी, प्राइस रखा, लोगों को आवाज़ लगा लगा के बताया कि भाई ये हमारा प्रोडक्ट है, खरीदो। कोई प्रॉब्लम आ गई तो कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज उनको दी और डिस्ट्रीब्यूट करा, उनके घर तक सामान पहुंचाया। एंड बहुत बार ऐसा भी तो हो जाता है कि जितना सामान हमने बनाया है वो सारा बाजार में नहीं बिक पाता। कृषि उत्पादों के केस में तो बहुत बार ऐसा होता है, यानी कि जब उत्पादन और उपभोग में अंतर होता है, there is a time gap between production and consumption, तो उस समय अंतराल को भरने के लिए, यानी कि उस समय संबंधी बाधा को दूर करने के लिए तब तक हम क्या करते हैं, उन चीज़ों का भंडारण करते हैं, स्टोरेज करते हैं। तो लास्ट पॉइंट हमारा, अंत में समय संबंधी बाधा को दूर करने के लिए भंडारण का सहारा लिया जाता है। क्यों सहारा लिया जाता है भंडारण का? क्योंकि प्रोडक्ट के उत्पादन और उपभोग के समय में अंतर होता है, वस्तु के उत्पादन और उपभोग के समय में अंतर होता है, इस वजह से बहुत बार हमें उसको सेव करके रखना पड़ जाता है। ओके, फटाफट इसको समराइज करते हैं विपणन के कार्य को। सबसे पहला, बाजार संबंधी सूचना इकट्ठी करना, यानी कि क्या बनाना है, किसके लिए बनाना है, क्या अवसर है। ओ और टी का मतलब है अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स, अवसर और क्या-क्या खतरे हैं। फिर प्लानिंग, प्लानिंग में क्या करते हैं, सोचने का काम करते हैं, क्या बनाऊंगा, कितना बनाऊंगा, कब बनाऊंगा। फिर हमने डिसाइड करा, जैसे मैंने आपको बताया रतन टाटा ने कहा भाई नैनो कार बनाएंगे, तो उन्होंने प्रोडक्ट का डिज़ाइन सोच लिया अपने दिमाग में, ऐसे होगा, ऐसी कार होगी, ऐसी कार होगी, इस पर डोरेमोन का बैम्बू कॉप्टर लगा देंगे हम। फिर प्रोडक्ट का प्रमापीकरण करा, गोल्ड है तो हॉलमार्क का साइन, प्राप्त करा, कृषि उत्पाद एगमार्क का साइन हो गया तो इससे हमारी क्वालिटी अश्योर्ड हो गई। प्रमापीकरण से क्या फ़ायदा होता है? क्वालिटी अश्योर्ड रहती है। packaging और labelling से क्या फ़ायदा होता है? पेप्सोडेंट का डब्बा अगर पैक पैक्ड मिल गया तो उससे क्या फ़ायदा हुआ? सुरक्षा प्रदान हुई, जानकारी मिली और आकर्षक भी बन गया, अट्रैक्टिव भी बन गया, विज्ञापन में भी काम आता है। ब्रांडिंग एकदम देखने से पहचान में आता है, ये नाइक का जूता है, ये एडिडास का है, ये वुडलैंड का है, तो एक दूसरे को प्रतियोगी से भिन्न बनाते हैं, अलग बनाते हैं। नेक्स्ट, ग्राहक समर्थन सेवाएं, हमें फ़ोन कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, हमें मेल कर सकते हैं आपको कोई प्रॉब्लम है, हमें चिट्ठी लिख सकते हैं। मूल्य निर्धारित करते हैं, मूल्य निर्धारित करने में हम प्रतियोगी के जैसा मूल्य रख सकते हैं या प्रतियोगी से अलग मूल्य रख सकते हैं। फिर संवर्धन, अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करना है, शोर मचाना है, बताना है, क्योंकि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, तो बताना पड़ेगा लोगों को। बताने के तरीके विज्ञापन, व्यक्तिगत विक्रय, जनसंपर्क, प्रचार, ये सारे तरीके हैं जिनसे कि लोगों को अपने प्रोडक्ट के बारे में बताया जा सकता है। नेक्स्ट, वस्तु को उत्पादक से उपभोक्ता तक पहुंचाने के लिए वितरण का इस्तेमाल लेना, स्थान संबंधी बाधा को दूर करने के लिए परिवहन का सहारा लेना और समय संबंधी बाधा को दूर करने के लिए भंडारण का सहारा लेना। I hope ये सारे आपको विपणन के कार्य क्लियर हैं। अगली वीडियो में विपणन की अलग-अलग जो अवधारणाएं हैं, जो MARKETING फिलोसफीज़ हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ तक इसको बहुत अच्छे से नोट बना लो और इसे याद कर लो। Thank you, God bless you.